अस्सलाम वालेकुम एंड नमस्ते दोस्तों, उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। Welcome back to my channel. और आज हम बात करेंगे एक ऐसी अनोखी स्कॉलरशिप की जो कि Italy की गवर्नमेंट ऑफ़र कर रही है। Basically ministry of foreign affairs जो Italy की है वो ये स्कॉलरशिप ऑफ़र करती है। तो इसमें आपको डिफरेंट ग्रांट्स मिलते हैं। वो स्टूडेंट जिनको स्कॉलरशिप रीजनल नहीं मिल सकी किसी वजह से, वो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं या सेकंड ईयर के हैं, तो उनके लिए एक स्पेशल स्कॉलरशिप है और इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स फ़ायदा उठा सकते हैं, जैसे कि Masters, PhD और रिसर्च वगैरह करने वाले। तो डायरेक्टली हम गूगल पे आके MAECI scholarship लिखेंगे, जिसको ministry of foreign affairs scholarship भी कहा जाता है Italy में। और ये जो कॉल है इसको ओपन करना है आपने और ये इस तरह का आपको पीडीएफ नज़र आएगा। याद रखिए आपको ये इसकी डेडलाइन नाइन्थ जून है, जो कि कुछ ही दिनों में है, तकरीबन दस दिन बाद या बारह दिन बाद। तो आपने उससे पहले ये सबमिट कर देनी है। तो स्कॉलरशिप का प्रोसेस किस तरह होता है वो इस सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पू, पूरा ट्यूटोरियल जो है मैं रिकॉर्ड करूंगा कि किस तरह आपको उसके पोर्टल पे जाना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स वगैरह चाहिए। तो उससे पहले हम इसको थोड़ा पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या जो है इसमें रिक्वायर्ड है आपको, कौन-कौन इससे बेनिफिशियरी हो सकता है। तो थोड़ा बहुत इसमें देखेंगे। सबसे पहले तो आप अपना कंट्री चेक कर लें कि क्या आप इसमें एलिजिबल हैं। तो लिस्ट ऑफ कंट्री आपको इधर मिल जाएगी, जिसमें अफ़गानिस्तान, अल्बेनिया, ये सारे कंट्रीज़ जो भी हैं। आ, मैं थोड़ा लिस्ट को नीचे नीचे दिखा रहा हूँ जल्दी जल्दी में, आप ज़्यादा इसमें अपनी डिटेल्स देख सकते हैं। आ, और अच्छी बात यह है कि इसमें पाकिस्तान भी है आ, इस साल, पहले ये नहीं होता था, और इंडिया भी है। आ, इंडिया तो खैर पहले ही होता था। और तो काफ़ी सारे इसमें कंट्रीज़ हैं, तकरीबन 112 कंट्रीज़ हैं जो कि इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसमें क्या-क्या opportunities हैं, जो Masters के स्टूडेंट हैं, दो साल वाली Masters के जो स्टूडेंट हैं, ये उनको मिल सकती है। ये छः से नौ महीने तक आपकी जो है स्कॉलरशिप, इससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो सोचिए आपको मिलेगा पर मंथ 900 Euros तक अगर आप Masters में हैं, सेकंड ईयर जो दो सालों की होती है, और उसके लिए आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आप अभी इस साल Masters में आ रहे हैं और आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो उस वक्त आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए, जो कि इसकी रिक्वायरमेंट है फॉर Masters. जो course enrolment possible after passing admission. कुछ कुछ Masters ऐसी होती हैं जो जिनमें एडमिशन टेस्ट वगैरह ली जाती हैं, तो वो कह रहे हैं कि उनको वो पास करनी पड़ेगी इसकी रिक्वायरमेंट मीट करने के लिए। उसके बाद आ, ये एक कोर्स ऑफ higher education जिसमें आर्ट्स, म्यूज़िक एंड डांस वाले हैं, आ, उनको इस पोर्टल पे जाके पहले रजिस्टर करना होगा, एडमिशन लेटर वगैरह उनके पास होना चाहिए, फिर ही वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद पीएचडी वाले जो हैं, पीएचडी के स्टूडेंट भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, जिनके पास छः से नौ महीने तक ये फ़ायदा उठा सकते हैं और ये हर साल स्कॉलरशिप आती है, तो उनके उनके लिए भी ये है। लेकिन उनको जो है आ, अपनी यूनिवर्सिटी से एक लेटर लेना होगा जो कि एडमिशन लेटर भी हो सकता है और ट्यूटर से भी लेटर लेना होगा, वो हम फर्दर इसमें डिटेल डिस्कस करते हैं। और रिसर्च प्रोजेक्ट जो करते हैं, काफ़ी लोग इधर आते हैं रिसर्च के हिसाब से अपने कोई रिसर्च का प्रोजेक्ट करने या कोई ऐसी चीज़ करने रिसर्च से रिलेटेड बेसिकली, तो वो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। और उनके लिए जो है ये सब ये चीज़ सबमिट करनी पड़ेगी, नेम, कॉन्टैक्ट एंड ईमेल वगैरह, जो जिस यूनिवर्सिटी में वो ये रिसर्च कंडक्ट कर रहे हैं या जिस लेबोरेटरी में, तो उनको इनविटेशन लेटर वगैरह सबमिट करना होगा। उसके बाद आता है आप इटालियन लैंग्वेज में कोर्स कर रहे हैं या कि इंग्लिश में कर रहे हैं, तो ये दोनों के लिए एलिजिबल है। अगर आप इटालियन में कर रहे हैं तो आपके पास A two European Union framework के हिसाब से जो है लैंग्वेज का सर्टिफिकेट होना चाहिए, और आप इंग्लिश में कर रहे हैं तो फिर भी आप जो है इसके लिए एलिजिबल हैं। तो अभी एलिजिबल कौन है? एलिजिबल वो हैं जो जो ये सारी रिक्वायरमेंट्स मीट करते हैं, जिनकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन भी ठीक है, जो Masters में उनके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए, जो पीएचडी कर रहे हैं उनके पास Masters की डिग्री होनी चाहिए, और जो Masters कर रहे हैं उनकी मैक्सिमम एज जो है ट्वेंटी एट ईयर्स होनी चाहिए, उससे ज़्यादा आप नहीं जा सकते। बेसिकली जो नाइन्थ जून नाइनटीन नाइन्टी फोर में आ, या उसके बाद जो आ, पैदा हुए हैं वही अप्लाई कर सकते हैं, उससे पहले वाले एज एक्सीड कर जाते हैं। और अगर आप पीएचडी में हैं तो आपको थर्टी ईयर से ज़्यादा की एज आपकी नहीं होनी चाहिए, और रिसर्च प्रोजेक्ट वालों की फोर्टी ईयर से ज़्यादा। तो लैंग्वेज के लिए मैंने जैसे बताया आपको, इटालियन कोर्स में भी आप जो है कर रहे हैं तो फिर भी एलिजिबल हैं, और आप इंग्लिश में कर रहे हैं तो फिर भी एलिजिबल हैं, लेकिन आपको सर्टिफिकेट देना होगा बी टू का अगर इंग्लिश में है, और बी टू का अगर इटालियन में आपका कोर्स है। हाँ, जो कंट्रीज़ जिसमें बैचलर्स जिनकी इंग्लिश में पढ़ाई जाती है उनके पास इंग्लिश प्रोफिशिएंसी वगैरह लेटर है, तो उनके लिए आ, उनके लिए भी ये है, वो भी आप जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद आता है रिन्यूअल्स। अगर ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने 2022 और 2023 में अप्लाई किया था वो सेम प्रोसेस से रिन्यू के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और उनके लिए ये लाजमी है इस्क्रिप्शन इन कोर्स, मतलब जो कोर्स आपका है वो आपका इन प्रोग्रेस है, आ, या तो आप उस लेटर ग्रेड वगैरह या एनरोलमेंट लेटर आपको सबमिट करना पड़ेगा। और फंडिंग पीरियड होगा नवंबर की स्टार्ट से आ, इसी साल में 2023 में, और एंडिंग जो है मतलब तकरीबन आपको एक साल की फंडिंग हो सकती है।
तो आ, आपको ये सारी चीज़ें जो है इनको प्रोवाइड करनी होगी और जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वगैरह हैं Italy के वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते। और सबमिशन जो है इस पोर्टल से होगी और उसकी डेट ये है, याद रखिए इस डेट के बाद जो है एप्लीकेशन रिजेक्ट की जाएंगी। तो ये सारी चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है कि ninth June two thousand twenty three two P M C E time जो है सेंट्रल यूरोपियन टाइम है, ये पेरिस और रोम वगैरह में जो भी होता है यूरोपियन टू पी एम, तो उससे पहले आपने जो है सबमिट करनी है एप्लीकेशन। और ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि आपको किस तरह जो है सेलेक्ट किया जाएगा, सिलेक्शन कैसे होगी और रैंकिंग वगैरह लगेगी, तो ये आप खुद पढ़ लेना। और उसके बाद आपको ट्यूशन फीस इसकी वे हो सकती है, एग्जाम्प्ट हो सकती है। आपको health and benefits like insurance आपकी होगी, आपके आपको मंथली 900 यूरोस मिलेंगे पीरियडिकली एवरी टू और every three months to the personal current account. जो आपके पास आईबैन है, इटालियन बनाना पड़ेगा अकाउंट, जो स्टूडेंट इधर हैं उनको जो है ये पैसे दिए जाएंगे। तो आइए लिस्ट भी हमने देख ली और ये सारी चीज़ें हमने देख ली। तो सबसे पहले आपने जाना होगा इस पोर्टल पे जो कि यहाँ पे मेंशन था, आ, ये वाला, मैं ये लिंक अपनी वीडियो में भी दे दूंगा। और यहाँ पे आपको जाके अपना अकाउंट बनाना था, मैंने पहले ही बना लिया, वो मैं शेयर नहीं कर सकता। आ, जो है क्रेडेंशियल की किस तरह बनाते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने एक वीडियो बनाई थी उसमें मैंने सारा अकाउंट बनाना सिखाया था और ये सारी चीज़ें, तो वीडियो वो यूट्यूब से रिमूव हो गई थी, इसीलिए कि वो पर्सनल डेटा जो है आ, हम शो नहीं कर सकते अकॉर्डिंग टू यूट्यूब पॉलिसी। तो आपने यहाँ पे जाके अकाउंट बनाना है और साइन इन करना है और डायरेक्ट आपको जो है कॉल फॉर एप्लीकेशन में जाएंगे तो आपको यहाँ पे पर्सनल डेटा देनी होगी, जो कि वही है नाम, आपका पासपोर्ट नंबर, आपकी passport, date of issuance, date of expiry और ये सारी चीज़ें, वो भी मैं नहीं दिखा सकता इसी रीज़न से कि ये फिर वीडियोस रिमूव हो जाती हैं यूट्यूब से। तो डायरेक्टली मैं शुरू करूँगा कोर्स डेटा से। फर्स्ट में इतनी कोई डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है, आपको मेक श्योर करना है कि सारी चीज़ें जो भी आप अपलोड करें पीडीएफ में हो, क्लियर हो और उनकी जो साइज़ है वो कम से कम हो, मतलब एक एमबी या उससे कम की हो। बाकी सारी चीज़ें आपने वही देनी है जो आपने अपनी डिग्री में या अपनी यूनिवर्सिटी को दी हुई हैं, क्लियर होनी चाहिए। उसके बाद आप आते हैं कोर्स डेटा पे, जो कि सेकंड इसका स्टेप है, टोटल थ्री स्टेप्स हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको पूछेगा आप ऑलरेडी गारंटीयर है या नहीं है, तो इसका मतलब यह है कि आप ये ऑलरेडी स्कॉलरशिप ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। तो न्यू हैं आप तो यहाँ पे आएंगे, आप बताएंगे भाई आप कौन सी जो है कोर्स में है, लैंग्वेज में है, पीएचडी में है, Masters है, पीएचडी है, हायर आर्टिस्टिक एजुकेशन है, रिसर्च है या फिर लैंग्वेज कोर्स है, जो भी है आपका। मैं यहाँ पे Masters सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसके लिए आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए। उसके बाद फिर आपने बताना है कि आपकी यूनिवर्सिटी का नाम क्या है। भाई हम लिख देते हैं फॉर एग्जांपल सपियंजा। आपने फुल नाम लिखना है, मैं वैसे ही आपकी जस्ट गाइड करने के लिए लिख रहा हूँ। कोर्स आपका कौन सा है भाई, बिजनेस मैनेजमेंट, ठीक है जी। सिटी कौन सा है भाई, रोम। जो भी आपका सिटी है, जो भी आपका कोर्स है वो आपने लिख देना है। और अगर आप आ, ये डिलीट कर देते हैं। और इसके बाद आपने लैंग्वेज बतानी है कि कौन सी लैंग्वेज में आप कोर्स कर रहे हैं, वो इंग्लिश में, वो फिर आपको सर्टिफिकेट देना होगा और बताना होगा कि कौन सा आपका जो है इंग्लिश का सर्टिफिकेट है, क्या है, उसकी लेवल क्या है। लेवल कम से कम बी टू होनी चाहिए, इशूड बाय भाई ब्रिटिश काउंसिल, और डेट ऑफ इशुएंस आपने यहाँ पे लिख देनी है जो भी है आपकी। और यहाँ पे आपको वो सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। मैं तो वैसे ही कुछ ना कुछ अपलोड कर रहा हूँ क्योंकि मैं ये सबमिट नहीं करूँगा। और डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे सारे देने हैं। आपकी सीवी होनी चाहिए जो कि यूरो पास फॉर्मेट में हो लाजमन, और सारे डॉक्यूमेंट आपके जो है पीडीएफ फॉर्मेट में होने चाहिए। सारों को कंप्रेस भी कर देना है, जैसे उनकी साइज़ कम हो जाए, उनका जो है आ, इतनी मतलब हैवी फाइल ना हो, ठीक है। फिर क्वालिफिकेशन आपने अपना बताना है, इनरोलमेंट या ट्रांसक्रिप्ट देनी है जो कि इस्क्रिप्शन इन कोर्सो जो आ, लिखा हुआ था वही है बेसिकली ये। और ये दो चीज़ें आपने लाजमी देनी है, ये स्टार लगा हुआ इधर भी। इसके अलावा एप्लीकेशन सबमिट नहीं होगी। उसके बाद आप इटालियन जो ट्यूटर है आपका, किसी किसी कोर्स में ये भी रिक्वायर्ड है कि आप अपने टीचर से जो है लिखवा के लाएं डिक्लेरेशन कि हाँ ये बंदा ठीक पढ़ रहा है, मतलब आपका एक रेफरेंस लेटर बेसिकली। तो वो भी जिन जिन को रिक्वायर्ड है तो वो यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा। और उसके बाद कोई ऐसा डॉक्यूमेंट आप कुछ एडिशनल, क्योंकि डिफरेंट उसमें रिक्वायरमेंट्स हैं basic based on your course and other things, तो वो आप देख लें, वही डॉक्यूमेंट आपका सपोर्टिंग यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। आपने जो है एग्ज़ाम दिए हैं, एग्ज़ाम की ट्रांसक्रिप्ट लेटर ग्रेड वो भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे मोटिवेशन लेटर लिखना होगा कि भाई ये स्कॉलरशिप आपको क्यों चाहिए। तो ये आप आप लिखते हैं कि भाई इस तरह मुझे ये सपोर्ट करेगी और आगे जाके ये ये फ़ायदा होगा, मेरा करियर बनेगा, ये सारी चीज़ें। फिर आपने ये सारी चीज़ें यहाँ पे आ, टिक करके आगे जाके सबमिट कर देना है, तो ये सबमिट हो जाएगा। फिर आपको जो है सारा ईमेल वगैरह आएगी, आपका ये फॉर्म सबमिट हो गया है और उसकी प्रोग्रेस देखने के लिए आपको यहाँ पोर्टल भी चेक करना पड़ेगा और ईमेल भी चेक करते रहनी है। फिर जो भी प्रोसेस हुआ वो आपको आगे पता चल जाएगा। उसके अलावा आपने एक और काम करना है, आपने जाना है यूट्यूब पे। यूट्यूब पे जाके आपने यहाँ पे लिखना है Naveen Talreja, ठीक है, Naveen Talreja लिख लिया आपने और ये आएगा आपको यहाँ पे आके ये सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आपने वो सब्सक्राइब कर देना है।
वालेकुम।
Thank you so much for watching. Kindly share this video with all the students who don't have other regional scholarships or any merit scholarship. It might help them. Thank you so much for watching. Ciao, ciao.